मित्रों नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का सामान्य अध्ययन के डिजिटल प्लेटफॉर्म Utkarsh Vision में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं करंट अफेयर पे आधारित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस कर रहा हूं। आप इस वीडियो को देखिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि मेरा प्रयास आपको कैसा लगा। दोस्तों आज की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक पे हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। भारत का पहला three X platform wind turbine generator अर्थात डब्ल्यूटीजी की बात कर रहे हैं, किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो दोस्तों ध्यान रखेंगे आंसर होगा कर्नाटक। जब बात दोस्तों कर्नाटक की करते हैं तो कर्नाटक की राजधानी क्या है आपको पता होना चाहिए। कर्नाटक की जो राजधानी है वो है बेंगलोर, ध्यान रखेंगे। और इसी बेंगलोर में प्यारे दोस्तों मुख्यालय है किसका? इसरो का मुख्यालय है, माने इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं। और बात बेंगलोर की आ गई है तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस माने भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलोर कर्नाटक में है। जब बात बेंगलोर की आ गई है तो इसको दोस्तों ध्यान रखेंगे, इसको हम भारत का बागीचा के रूप में भी जानते हैं, गार्डन सिटी ऑफ इंडिया की, ठीक है। तो बच्चों ये इंपॉर्टेंट बात हो गई। बढ़ते हैं अगले सवाल पे। सेकंड क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के सामने कि क्वेश्चन नंबर दो में यह है कि संसार के सबसे लंबे नदी क्रूज माने रिवर क्रूज का क्या नाम है, जिसको हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे एम वी गंगा विलास इसका नाम है और बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। और जब बात करते हैं तो सीधे तौर पे एन डब्ल्यू वन से संबंधित है, माने नेशनल वाटरवे संख्या एक, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक में ये सीधे तौर से ये चलेगा, इस बात पे गौर करेंगे। तो भारत का यूं कहना चाहिए कि संसार का सबसे लंबा ये नदी क्रूज है, नाम है एम वी गंगा विलास, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर तीन पे आ गए हम लोग। क्वेश्चन नंबर तीन दोस्तों कहता है कि हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने किस राज्य की महिलाओं को आयकर से छूट देने से इनकार करने वाले आयकर के प्रावधान को रद्द कर दिया है। दोस्तों ध्यान रखेंगे पूर्वोत्तर भारत का महत्वपूर्ण राज्य है, नाम है सिक्किम, ठीक है। और जब बात सिक्किम की दोस्तों करते हैं तो ध्यान रखने वाली बात है आ, सिक्किम की राजधानी क्या है दोस्तों? गंगटोक है, इस बात पे गौर करेंगे। जब बात दोस्तों सिक्किम की आ गई है तो यहाँ पर भारत चीन के मध्य जाने का मार्ग गुजरता है और वो है नाथुला दर्रे से होकर के। तो नाथुला दर्रा काफी इंपॉर्टेंट है जो भारत के सिक्किम राज्य में है, इस बात पे गौर करेंगे, ठीक है। और दोस्तों मैं एक जानकारी बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट नाम चूंकि आया है तो एक जानकारी है इंपॉर्टेंट बच्चों। सुप्रीम कोर्ट ध्यान रखेंगे, सर्वोच्च न्यायालय मेट्रो स्टेशन नया नाम बनाया गया है किस मेट्रो स्टेशन का? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं एक स्टेशन पड़ता है प्रगति मैदान, ध्यान रखेंगे, प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का जो नया नाम है वो है आपका क्या है? सर्वोच्च न्यायालय मेट्रो स्टेशन। ठीक है, एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा हो गया। बढ़ते हैं अगले सवाल पे दोस्तों, चौथा नंबर है आपके सामने देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, स्काई हॉक क्या है? तो दोस्तों ध्यान रखेंगे, भारत का पहला फाइव जी माने फिफ्थ जनरेशन आधारित सक्षम एक ड्रोन है, तो ये जो है स्काई हॉक उसका नाम रखा गया है। क्वेश्चन नंबर पांच पे हम लोग आ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर पांच कहता है कि पंद्रह जनवरी 2023 को किस संगठन का एक सौ अड़तालीसवां स्थापना दिवस मनाया गया है? तो दोस्तों आंसर will be भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान। ये सीधे तौर पे इसका जो आयोजन होता है प्यारे दोस्तों वह पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत होता है। और भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की बात करेंगे तो अठारह सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। और जब बात हेडक्वार्टर की करते हैं, मुख्यालय की करते हैं, तो मुख्यालय है इसका नई दिल्ली में। ठीक है, तो भैया क्वेश्चन नंबर सिक्स पे हम लोग आ गए हैं। छत्तीसगढ़, राजस्थान और पंजाब के बाद में किस राज्य ने हाल ही में सरकारी कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना माने ओल्ड पेंशन स्कीम दोबारा से प्रारंभ कर दी है? तो दोस्तों ध्यान रखेंगे हिमाचल प्रदेश। ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश दोस्तों ध्यान रखेंगे कि हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? शिमला। और जब आज शिमला की आ गई है तो जानना जरूरी है इसका जो नया नाम है वो क्या है? वो है श्यामला है। ध्यान रखेंगे श्यामला है। और यहाँ पर क्वेश्चन मेरे को याद आ रहा है दोस्तों, हर्मिट ऑफ शिमला माने शिमला का सन्यासी किसे कहते हैं? तो शिमला का सन्यासी कहते हैं ए ओ ह्यूम को। जी हाँ, सही समझ रहे हैं, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ये वही हैं जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस माने इंडियन नेशनल कांग्रेस के संस्थापक रहे, उन्हें हम हर्मिट ऑफ शिमला के रूप में भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन पे हम लोग ट्रैक कर रहे हैं, भारत और किस देश ने संयुक्त रूप से उत्तर प्रदेश के अमेठी में एक कारखाने में ए के दो सौ तीन राइफल का निर्माण शुरू कर दिया है? दोस्तों आंसर will be रूस। तो रूस के द्वारा अमेठी आपका उत्तर प्रदेश में पड़ता है, वहां पर इसका उद्घाटन सॉरी निर्माण कार्य जो है प्रारंभ कर दिया गया है। बढ़ते हैं अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर एट पे आ गए हैं। पंद्रह जनवरी 2023 को हैदराबाद के परेड ग्राउंड में किस नंबर का सेना दिवस मनाया गया? दोस्तों ध्यान रखेंगे सेवेंटी फिफ्थ, पचहत्तरवें नंबर का जो है आर्मी डे स्थापना दिवस मनाया गया है सेना का, इस बात पे गौर करेंगे। बढ़ते हैं अगले सवाल पे, क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ गए हैं। किसे दो साल की अवधि के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय में उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार माने deputy national security adviser appoint किया गया है? तो दोस्तों जानने के लिए जरूरी है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बीएसएफ के सेवानिवृत्त डीजी डायरेक्टर जनरल आपके कौन हैं? महानिदेशक पंकज कुमार सिंह जी को अपॉइंट किया गया है उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। जब बीएसएफ की दोस्तों बात करते हैं तो बीएसएफ की स्थापना जो है 1965 में हुई थी और भारत पाकिस्तान के मध्य में प्लस भारत बांग्लादेश के मध्य में जो सीमावर्ती क्षेत्र है वहां पर बीएसएफ अपनी ड्यूटी करता है। क्वेश्चन नंबर टेन अंतिम सवाल पे आ गए हैं। हाल ही में भारत का पहला फाइव जी जिला बना जिसने आकांक्षी जिला स्टार्टअप द्वारा पेश किए गए उन्नत फाइव जी उपयोग के मामलों की ऑन ग्राउंड तैनाती की है। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे मध्य प्रदेश का ये जो है विदिशा जिला है जहां फाइव जी टेक्निक आधारित ये स्टार्टअप हुआ है। Utkarsh Vision का हेल्पलाइन नंबर है तिरासी तिरानवे नौ हजार बानवे। व्हाट्सएप पे यदि आपको कोई क्वेश्चन आता है, दिक्कत है तो आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा जो Utkarsh Vision है वो आपका दोस्तों यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पे उपलब्ध है, आप जरूर सर्च करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कोई प्रॉब्लम यदि फील करते हैं तो Utkarsh vision official at the rate Gmail dot com पे आप अपनी बात हम तक पहुंचा सकते हैं। तो यही बात इस वीडियो के माध्यम से बतानी थी। तो बहुत बहुत शुक्रिया, thank you दोस्तों, और मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। सेट टू के माध्यम से हम लोग बात करेंगे इस करंट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे। ठीक है, thank you, जय हिंद।